हेलो बच्चा पार्टी, क्या हालचाल? सब लोग बढ़िया, सब लोग मस्त, सब लोग जबरदस्त, बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो रहा आप। आज मैं आपको बताऊं, एक 10 मिनट या 15 मिनट के अंदर में हम अपना जो क्लास एट्थ का पहला चैप्टर है उसको हम कंप्लीट कर देंगे। अगर आपने, मैं आपको सच बता रहा हूं, अगर आपने वन डे वन शॉट का ये पहला चैप्टर नहीं देखा है, Crop Production and Management, तो मैं कह रहा हूं जाके देखो, उसको देखो और देखने के बाद वहां से जब सब कुछ क्लियर हो जाए ना, तो आपको क्विक रिवीजन करने का जो मैं जरिया बता रहा हूं, माइंड मैप जो कि हमने एक नए तरीके से शुरू किया है, वो आपको करने का मौका मिलेगा। और अगर आपने उसको बहुत अच्छे तरीके से देखा है ना, बहुत अच्छे तरीके से सीखा है, हर एक चीज को नोट किया है, तो मैं आपको बताऊं ये पूरा का पूरा जो आपका सीरीज चलेगा ना, ये आपके कंसेप्ट को बहुत ही जबरदस्त बना देगा। ये आपके वन, ये आपके एग्जाम से पहले रिवीजन के लिए सबसे बेस्ट माध्यम है, मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम 10 या 15 मिनट के अंदर में आपका चैप्टर नंबर 1 साइंस का खत्म कर देंगे। आप रेडी हो? पेन और कॉपी लेके साथ में बैठो, मैं आपको सच बता रहा हूं, एकदम क्लैरिफाई कर दूंगा सब कुछ। स्टार्ट करें, करते हैं। तो देखो, आ, इस माइंड मैप के थ्रू ये आपका पीडीएफ है, ये पीडीएफ मैं आपको भी दूंगा, ठीक है। इस पीडीएफ को पाने के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। अभी जैसे ही मैं पढ़ाऊंगा ना, तो आपको पढ़ाने के बाद ये पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप के अंदर डाल दूंगा, वहां पे आप जाके पिक कर सकते हो, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन करा तो उसको करो। हम लोग बढ़ते हैं फटाक से इसको आगे करते हुए। देखो मेरा चैप्टर का क्या नाम है, मेरे चैप्टर का नाम है Crop Production and Management. देखो Crop Production और मैनेजमेंट में हमें करना क्या होता है, सबसे पहले टाइप्स ऑफ क्रॉप्स। देखो अगर आपको पता है खेती करना मैंने सिखाया था आपको, है ना, करना सिखाया था। तो खेती करने के लिए हमें कई सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, ठीक है। हमें पहले मिट्टी को बनाना पड़ता है, उसके बाद मिट्टी को बनाना पड़ता है, फिर उसके बाद हम उसकी आ, उसकी उसकी टिलिंग, उसके उसके अंदर क्या क्या इक्विपमेंट लगते हैं उसके बारे में हम जानते हैं, ठीक है। उसके बाद हम उसको सिंचाई करते हैं, बोते हैं, बहुत सारी एक्टिविटी हम करते रहते हैं, है ना। तो अब यहां पे क्या सीखना है कि crop production and management types of crop. सबसे पहला कि जो क्रॉप होते हैं उनके कितने टाइप होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली वैसे तो अगर देखा जाए तो हमारे क्रॉप के तीन टाइप होते हैं। कौन कौन से? एक खरीफ होता है, एक रबी होता है और एक कौन सा होता है सर, जैद होता है। लेकिन जैद जो है ना बेसिकली हमारे टॉपिक में नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे जैद को मेंशन नहीं किया है। तो अगर हम बेसिक से जाएं, अगर हम बेसिक से जाएं तो मेरा सबसे पहला क्या है, पहला है आपका खरीफ क्रॉप, ठीक है। आपको याद करने का तरीका खरीफ क्रॉप्स, और दूसरा क्या है बच्चों, रबी क्रॉप्स। अब फटाक से क्या करना है, क्विक रिवीजन आप कर रहे हो, इसका मतलब हुआ कि खरीफ जो है वो जून और सितंबर के बीच क्या करी जाती है, ठीक है, जून और सितंबर के बीच क्या करी जाती है, खरीफ क्रॉप एग्जिस्ट करती है, होती है। उसके बाद अगर अक्टूबर टू मार्च की बात करूं तो सर रबी क्रॉप्स की बात आती है, तो अक्टूबर टू मार्च हमारा रबी क्रॉप्स आता है, ठीक है। अच्छा एग्जाम्पल आप देखो, रागी हो गया, सोयाबीन हो गया, राइस हो गया, ग्राउंड नट, ये किसके एग्जाम्पल है सर? ये खरीफ के एग्जाम्पल है। किसके एग्जाम्पल है सर? ये खरीफ क्रॉप के एग्जाम्पल है। नोट कर लो बच्चा, नोट कर लो, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। उसके बाद रबी क्रॉप की बात आती है, देखो गेहूं हो गया, मटर हो गया, चना हो गया, आपका सरसों हो गया, सब लोग जानते हो ना, यानी वीट, पीस, ग्राम्स, मस्टर्ड, ये क्या है? ये रबी क्रॉप्स के अंडर में आते हैं और इनकी टाइमिंग क्या है सर? अक्टूबर टू मार्च है, ठीक है। मैं आपको बहुत डिटेल में लेके नहीं जाऊंगा क्योंकि 10 या 15 मिनट में मैं आपको क्विक रिवीजन करा रहा हूं और मुझे एक बात पता है कि आप वन डे वन शॉट से बहुत कुछ सीख के आए हो, इसलिए मैं यहां पे बहुत बड़ा एक्सप्लेनेशन आपको नहीं देने वाला, ठीक है, ओके। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। जैसे मैं आगे बढ़ा तो आगे बढ़ने के बाद मुझे क्या मिला sir? Crop production and management. अब अगर मेरे को क्रॉप को क्या करना है, ग्रो कराना है, मेरे को क्रॉप से क्या करना है, मेरे को क्रॉप उगाना है, तो कहीं ना कहीं मेरे को खेती करनी पड़ेगी। बिल्कुल सर, आपको खेती करनी पड़ेगी। अब अगर मैं खेती करूंगा तो खेती करने के लिए मेरे को टूल्स की जरूरत पड़ेगी। हाँ सर बिल्कुल। तो कौन-कौन से टूल्स मैं यूज कर सकता हूं? देखो यहां पे सबसे पहले आपको पता है प्लो क्या होता है सर? ये सर ये हल होता है, है ना। जो, जो बच्चे गांव से बिलोंग करते होंगे उनको पता होगा कि ये हल होता है और इसके थ्रू जो मिट्टी होती है उसका हम क्या करते हैं, उल्टा पुल्टा करते हैं या फिर पोला बनाते हैं, है ना। मिट्टी को प्रिपेयर करने का अगर मेरे को टूल यूज करना है तो मैं प्लो का यूज कर सकता हूं। वो इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ये किसान भैया हैं, ये इनके दो बैल हैं, इन्होंने क्या किया, प्लो को उसको ऊपर रख के अब ये आगे से खींचेगा, पीछे से क्या होगा, इसमें जो है वो एक, एक आपका प्लेट लगा होगा आयरन का, वो मिट्टी को उल्टा पुल्टा करेगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, दैट इज इंप्लीमेंट। इस टाइप का जो टूल है हम सॉइल के प्रिपरेशन में यूज करते हैं। अच्छा आगे की बात करें, अगर मैं हो की बात करूं, ठीक है, तो आपको दिख रहा है ये क्या है इनके हाथ में सर, ये फावड़ा है, कुदाल है, कुछ भी बोल सकते हो आप, ठीक है। तो इसके थ्रू भी हम क्या करते हैं, सॉइल को प्रिपेयर करते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? अच्छा अब आते हैं कल्टीवेटर। देखो कल्टीवेटर इतना ज्यादा फेमस है कि मेरे को लग रहा है मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। कल्टीवेटर आप लोगों ने देखा होगा, जो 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 ट्रैक्टर होते हैं उनके पीछे लगा होता है, है ना। अगर आपको देखना हो तो एक बार गूगल करके या वाईटी पे आप देख सकते हो। इस तरीके से ये होता है और ये क्या करता है, मिट्टी को प्रिपेयर करने में काम आता है, या फिर आप बोल सकते हो मिट्टी को उल्टा पुल्टा करने में काम आता है, सॉइल को प्रिपेयर करने में काम आता है। क्या? कल्टीवेटर। उसके बाद सीड ड्राइव। सीड ड्राइव क्या होता है? देखो अगर मेरे को बीज को लगाना है तो मेरे पास कई सारे तरीके होते हैं लगाने के, है ना। मैं हाथ से लगा सकता हूं, ठीक है, मेरे पास बहुत सारे टूल होते हैं और उन टूल में एक होता है बच्चों सीड ड्राइव, या फिर आप बोल सकते हो फनल सीड बोल सकते हो, ठीक है। उसमें क्या होता है कि आ, हम क्या करते हैं कि हम क्या करते हैं कि जमीन के अंदर उसको इंसर्ट करते हैं और उसके ऊपर जो है बीज डालते हैं, तो बीज जो है वो उसके थ्रू अंदर की अंदर चला जाता है। ठीक है, क्लियर है ये बात? ओके, आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आगे बढ़ूं, अगर मैं आगे बढ़ूं तो अब अगर मेरे को खेती करनी है तो मेरे को क्या-क्या करना पड़ेगा, स्टेप्स मेरे को देखना है कि ऐसे कौन से स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करके मैं एक अच्छा, एक अच्छा खेती कर सकता हूं, एक बहुत ही जबरदस्त प्रोडक्शन कर सकता हूं, आप ऐसे बोल सकते हो, या फिर अच्छी खेती कर सकता हूं। तो उनको हम बोलते हैं एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। इसका सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए। सीक्वेंस क्या बोलता है? सीक्वेंस बोलता है कि सबसे पहले आपको सॉइल को प्रिपेयर करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा बच्चा? सॉइल को प्रिपेयर करना पड़ेगा, सबसे पहला पॉइंट आपका आता है। ठीक है, सॉइल को प्रिपेयर, प्रिपेयर करना पड़ेगा। कैसे प्रिपेयर करना पड़ेगा? आपको सबसे पहले सॉइल को लूज करना पड़ेगा। जैसे अगर सॉइल मतलब मिट्टी जो है टाइट है तो आपको लूज करना पड़ेगा, मतलब उसको ढीला करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद आपको मिट्टी को आप उल्टा पलटा भी करके इसको लूज कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद सॉइल को प्रिपेयर करने के लिए आपको टिलिंग या प्लोइंग भी करना पड़ेगा। जैसे प्लोइंग हम लोग करते थे, ठीक है, हम क्या करते थे, जो हमारा प्लो होता था उसके थ्रू मिट्टी, उसके थ्रू मिट्टी को क्या करता थे, उल्टा पुल्टा करते थे, तो वो लूज होती थी, वो बनती थी, वो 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 बीज को एक एक मतलब ब्रीदिंग के लिए, बी, बीज के लिए, बीज के ब्रीदिंग के लिए सॉइल को लूज करना बहुत जरूरी होता है, है ना। तो वो इक्विपमेंट आपका लगा होता है। उसके बाद अगर हमने खेत को जोत दिया, ठीक है, और खेत को बराबर हमने क्या किया, लूज कर दिया, तो उसके बाद अपने को जरूरत पड़ती है लेवलिंग करने की। लेवलिंग करने से क्या फायदा होता है सर? हमने सुना है कि लेवलिंग करने से अगर हम इरिगेशन करते हैं तो बड़ा अच्छा इरिगेशन हो जाएगा, मतलब अच्छी खेती हो जाएगी, है ना, और चारों तरफ पानी अच्छे से फैलेगा, ठीक है, और बीज को बोने में बड़ा आसानी हो जाएगी। बिल्कुल सही कह रहे हो, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो that is called levelling of soil. तो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में हम ये सारी एक्टिविटी करते हैं। अब उसके बाद जो अगला मेरा प्रैक्टिस है दैट इज सोइंग। अब मैंने सॉइल को बहुत अच्छे से बना लिया, लूज कर दिया, आप बोल सकते हो मिट्टी को मैंने एकदम सॉफ्ट बना दिया। अब क्या करेंगे सर, उसके अंदर बीज को डालेंगे, है ना। लेकिन सर एक बात बताओ, बीज को डालने के हमारे क्या-क्या तरीके हो सकते हैं? ठीक है, क्या-क्या तरीके हो सकते हैं? तो बच्चों पहला तो ट्रेडिशनल टूल्स हो गए, बहुत पुराने टूल्स ट्रेडिशनल जो पहले यूज होते थे, अब उसका हम यूज नहीं करते। मैनुअल सोइंग, मैनुअल का मतलब आप अपने हाथ से ही लगा सकते हो, ठीक है, अपने हाथ से ही बीज को बो सकते हो, आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को। और उसके बाद ठीक है, तो ये काम हम कर सकते हैं। उसके बाद एडिंग मैन्योर और फर्टिलाइजर। अब हमने सीड को बो दिया, हमने बो दिया, अब उसके बाद क्या करेंगे, हमारा सपोज दैट थोड़ा सा बड़ा हो गया, प्लांट बड़ा हो गया या जो भी बड़ा हो, क्रॉप बड़ा हो गया, तो हम उसमें क्या ऐड करते हैं सर, उसमें हम मैन्योर या फर्टिलाइजर ऐड करते हैं, करते हैं कि नहीं करते हैं? बिल्कुल। आप, आप गोबर की खाद डाल सकते हो, आप, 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 आप सिंथेटिक खाद डाल सकते हो, ठीक है, फर्टिलाइजर जिसको बोलते हैं। मैन्योर क्या होता है? ये ऑर्गेनिक वेस्ट से बना होता है, है ना। प-, पढ़ाया था आपको, बहुत अच्छे से पढ़ाया सर। अगर किसी को डाउट आता है ना तो जाके वन शॉट जरूर देखे मेरा, ठीक है, उसमें हर एक चीज को मैंने क्रिस्टल क्लियर किया है। ओके, अच्छा, ये वाला स्टेप्स करने के बाद हमने क्या किया, इरिगेशन करा। इरिगेशन का मतलब अपने, अपने को सिंचाई करना है। मेरा प्लांट क्रॉप मेरी उग गई है, अब उसको जरूरत है किसकी, पानी की, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, इरिगेशन करना पड़ेगा। तो इरिगेशन के भी दो तरीके होते हैं, एक ट्रेडिशनल मेथड होता है, एक मॉडर्न मेथड होता है। तो जो ट्रेडिशनल मेथड है वो तो पुराना वाला है, ठीक है, आपने सुना होगा ढेकली, उसके बाद, अ, घिरनी के थ्रू, ठीक है, उसके बाद मैनुअल भी हम लोग करते हैं। तो ये ट्रेडिशनल हो गया, पुराना हो गया। लेकिन मॉडर्न मेथड में हम ट्यूबवेल यूज करते हैं, है ना, ट्यूबवेल यूज करते हैं। और क्या करते हैं मेरे को बताना, आप लोग कमेंट सेक्शन के थ्रू बताना। उसके बाद, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, सपोज दैट मेरा प्लांट जो हो ग्रो कर गया और बड़ा अच्छा प्लांट है। अब उसमें क्या हुआ कि कुछ ऐसे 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 प्लांट उगाए जो उसकी ग्रोथ को रोक रहे हैं, जो उसको अच्छा अच्छा प्रोडक्शन करने से रोक रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, उन खरपतवार को बाहर करेंगे। खरपतवार को बाहर करना इतना आसान नहीं होता। तो अब आसान करने के लिए हमने क्या किया, उसमें वेडिसाइड्स का यूज करना शुरू कर दिया। ये क्या होता है सर? अरे आ, कीटनाशक आप बोल सकते हो, ठीक है, या फिर खरपतवार नाशी ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। वीड का मतलब होता है खरपतवार और वेडिसाइड्स का मतलब खरपतवार नाशी हिंदी में। खरपतवार नाशी का हमने यूज करा तो कहीं ना कहीं ये भी एक केमिकल होता है जिसको हम खेत में डालते हैं, तो जो इसके अंदर खरपतवार होता है बच्चा ना, वो खत्म हो जाता है। तो ये हमारा इसके बाद का मेथड हो गया हार्वेस्टिंग। अब हमने ये सारे काम कर लिए, हमारा जो प्लांट है, हमारा जो क्रॉप है वो बेहतरीन तरीके से फील्ड में उगाया। अब वो अपने को क्या करने वाला, वो पक गया, वो मस्त एकदम तैयार हो गया। तो उसके बाद क्या करते हैं सर, उसके बाद हार्वेस्टिंग करते हैं। हार्वेस्टिंग का मतलब उसकी कटाई करते हैं सर, बहुत बढ़िया। तो कटाई करने में पहले हम कटिंग करेंगे, फिर थ्रेसिंग करेंगे, उसके बाद विनोइंग करेंगे। अब देखो आपको फिगर से सब कुछ क्लियर हो रहा होगा कि कटिंग का क्या मतलब होता है, थ्रेसिंग का क्या मतलब होता है, विनोइंग का क्या मतलब होता है, है ना। ओके, उसके बाद नो नेक्स्ट मेरा that is storage of grain, ठीक है। हमारा अगला क्या है, that is storage of grain, ठीक है, स्टोरेज ऑफ ग्रेन। अब हमने क्या करा, हार्वेस्टिंग कर ली, मेरे को तो अपना रिजल्ट मिल गया, मेरे को आ, मैंने मैंने गेहूं लगाया था, मेरे को गेहूं मिल गया, मैंने मटर लगाया था, मेरे को मटर मिल गया, मैंने मैंने आलू लगाया था, मेरे को आलू मिल गया। अब मैं उसका स्टोर कहाँ पे करूं सर? सर मेरे घर में इतनी जगह नहीं है, या फिर है भी तो अगर मैं वहां वहां पे रख देता हूं ना तो वो खराब होने की पॉसिबिलिटी बन रही है, तो मैं क्या करूं? तो उसको स्टोर करने का लास्ट वाला आपका ऑप्शन है, आपको स्टोर, आप स्टोर कहां कहां कर सकते हो, आप साइ, आप सीलोज में, साइलोज में स्टोर कर सकते हो। ये बड़े बड़े टैंक होते हैं, बहुत बड़े बड़े यूटेंसिल होते हैं, ठीक है, उसके अंदर हम अनाज को डाल देते हैं तो इस तरीके से ये स्टोर रहते हैं। अच्छा, इसको स्टोर करने से ये फायदा होता है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनका अटैक नहीं हो पाता, जो जो छोटे छोटे ऐसे आ, की आ, जो खराब करने वाले कीटनाशी होते हैं उनका अटैक नहीं हो पाता, चूहे चूहों से बच जाता है ये, है ना, बहुत सारी चीजों से। उसके बाद ग्रेनरीज का भी हम यूज करते हैं, ये बहुत बड़े बड़े अनाज के भंडार होते हैं जो बने होते हैं, तो वहां भी हम बोरों में भर भर के इस तरीके से क्या करते हैं, अपने अनाज को या फिर अपने क्रॉप को स्टोर कर देते हैं। समझ में आता है? बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से हम करते हैं। आगे बढ़े? बिल्कुल सर आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों इसी के साथ मैं आपको बताऊं, अगर मैं मोटा मोटा बताऊं तो ये आपका कंप्लीट होता है। और, और एक चीज और मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, इसकी डिटेल, इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन आपको जाके देखना पड़ेगा one, one day one shot में। अगर आपने वो देख के यहाँ पे आए ना तो मैं आपको बताऊं आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर है और ये चीज आपके एग्जाम टाइम में बहुत काम आने वाली है। तो मैं बस आपसे एक, एक बात कह रहा हूं कि इसको तो अपने पास जरूर रखना, इस, इस, इस सीने से सट लगा के रखना इसको, क्योंकि यही आपके लास्ट टाइम में काम आएगी। और ये चीज मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में डालने वाला हूं, ठीक है, आपका जो भी टेलीग्राम ग्रुप होगा मैं वहां पे डालने वाला हूं, तो इस चीज को जरूर करना आप लोग, ठीक है। आई होप आप लोग समझ रहे होंगे। अब मैं इसको सेव कर रहा हूं और इसको टेलीग्राम ग्रुप में डालूंगा और आप लोग फटाफट क्या करना, इसको ले लेना, ठीक है। तो इसी के साथ बच्चों हम लोग मिलते हैं अगले चैप्टर में, अगले चैप्टर को फिर करेंगे कल दोबारा। जो दूसरा चैप्टर है वो मैं अपलोड कर दूंगा और सब लोग जरूर देखना। आपको वन डे वन शॉट को जरूर देखना है, क्योंकि अगर आप चाहते हो कि आपका सिलेक्शन हो तो आपको मेहनत करना पड़ेगा और इस पीडीएफ को अपने सीने से लगा के रखना पड़ेगा। तो मिलते हैं बच्चों अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहो, जबरदस्त रहो और खूब खुश बनो। ओके बाय बच्चा।